यह है class six english new gems Ratna Sagar lesson number six the diamond necklace. इस वीडियो में question answer with exercise सभी कम्प्लीटली मौजूद हैं। हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले एक्सरसाइज से। क्वेश्चन फर्स्ट ट्रू और फॉल्स में है कि सही है या गलत, ये हमें जवाब देना था। क्वेश्चन मैं एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि आंसर तो मैंने लिखे हुए हैं, सिर्फ क्वेश्चन आप समझ लेना। क्वेश्चन फर्स्ट है, मटिल्डा के हस्बैंड जो थे उन्होंने अपनी वाइफ को 400 फ्रांस दिए थे ड्रेस खरीदने के लिए। आंसर ट्रू है। Matilda did not enjoy the dance. Matilda जो थी डांस को एंजॉय नहीं कर रही थी क्योंकि इस कोई भी उसको नोटिस नहीं कर रहे थे। ये फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर थ्री, लोजल ने मैडम फॉरेस्टर को एक लेटर लिखा कि नेकलेस जो है उनसे टूट चुका है। ट्रू। उन्हें करीबन दस साल लग गए उस कर्ज को चुकाने के लिए, तो ये भी ट्रू है। Question number five, madam Forester जो थी वो बहुत ही गुस्सा हुई थी जब मटिल्डा ने उन्हें ब्लेम किया था। ये फॉल्स है क्योंकि वो गुस्सा बिल्कुल भी नहीं हुई थी, बस उन्होंने पूछा था। Question number B, read the sentence and answer the question. Sentence को देखते हुए उनके आंसर्स क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, very well I will give you four hundred francs. ठीक है, मैं तुम्हें फोर हंड्रेड फ्रांस देने के लिए तैयार हूँ। क्वेश्चन पूछा हुआ है, who said this and to whom, ये किसने पूछा और किस, मतलब ये किसने कहा और किसको कहा। एंड नेक्स्ट इसी में है, how was the four hundred francs to be spent, और उन फोर हंड्रेड फ्रांस को किस पर खर्च किया गया। आंसर है, मैडम लोजल के जो हस्बैंड थे उन्होंने ये अपनी वाइफ मैडम लोजल के लिए शब्द बोले थे और उन पैसों का इस्तेमाल एक ड्रेस को, एक बढ़िया सी ड्रेस को ख़रीदने के लिए खर्च कर दिए गए, जो कि उस ड्रेस को ख़रीदा गया था एक ओकेज़न के लिए जो कि मिनिस्टर के रेसिडेंस में होने, रेसिडेंस में होने वाला था। क्वेश्चन नंबर बी है इसी का, did the four hundred francs solve the problem for it was offered. क्या उन फोर हंड्रेड फ्रांस से उनकी प्रॉब्लम सोल्व हो गई थी? यहाँ पे इसका भी आंसर है, she was able to buy a suitable dress. उन्होंने एक सुंदर सी ड्रेस तो खरीद ली, फिर भी वो अभी भी अपसेट थी क्योंकि उसके पास कोई ज्वेलरी नहीं थी उसके साथ पहनने के लिए। Question number second, she dance with enthusiasm thinking of nothing floating on a cloud of happiness. वो बड़ी ही खुशी के साथ किसी के बारे में नहीं सोचना और एक खुशी के बादल में तैरने के जैसा महसूस कर रही थी।
तो यहाँ पर क्वेश्चन है ये, who is the person refers to here, यहाँ पर ये वर्ड्स किसके लिए यूज हुए हैं? Why was she floating on a cloud of happiness, वो खुशी के बादलों में क्यों तैर रही थी? आंसर है इसका कि यहाँ पर जिसकी बात हो रही है वो मैडम लोजल है। ठीक है, मैडम लोजल ही है जिनके बारे में ये बात हो रही है। और फिर यहाँ पे पूछा हुआ क्यों वो तैर रही थी, तो यहाँ पे ये खुशी के बादल में इसलिए तैर रही थी क्योंकि वो बहुत ही खुश थी। उसे लग रहा था कि यहाँ पर वो सभी में सबसे ज़्यादा सुंदर है और उसने नोटिस किया कि सभी मैन उसकी तरफ उसे नोटिस कर रहे हैं, उसे देख रहे हैं और सभी उसके साथ डांस भी करना चाहते हैं। वॉल्ट्स एक तरीके का डांस होता है। नेक्स्ट है, was this person able to remain happy, क्या ये पर्सन, अ, जो मैडम लोजल थी क्या, अ, खुश रह पाई? No, this happens, happiness was short live, यानी खुशी थोड़े ही समय के लिए थी उनकी खुशी, क्योंकि उन्हें शोक लगा था जब उन्होंने नोटिस किया कि उनका जो बोरो किया हुआ यानी उधार लिया हुआ नेकलेस है वो उनसे खो चुका है। Question number 3, yes I have had, uh, some hard days all because of you, हाँ मेरे साथ बहुत ज़्यादा बुरे दिन बीते हैं और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। यहाँ पर क्वेश्चन है who do, whom do this word I and you refers to, यहाँ पर आई और यू कौन है? तो आई यहाँ पर मैडम लोजल है और you madam forester हैं। फिर क्वेश्चन है why did the speaker fall upon hard days, तो स्पीकर जो थी यानी मैडम लोजल के बुरे दिन क्यों आए थे? क्योंकि मैडम लोजल ने मैडम फॉरेस्टर से एक नेकलेस लिया था जो उनसे खो चुका था, उसी को पे करने के लिए उन्होंने पूरी, अ, बहुत मेहनत की थी, हार्ड वर्क की थी और गरीबी में उन्होंने जी-, जीवन जिया था। क्वेश्चन सी है इसमें, were the hard days really because of you in the sentence, क्या यू मतलब यहाँ पे मैडम फॉरेस्टर की वजह से ही उनके साथ ये सब कुछ हुआ था? कि इसका आंसर नहीं, ये उनकी वजह से नहीं हुआ था, ये उनकी खुद की वजह से हुआ था, क्योंकि उन्होंने खुद ही सोच लिया था, अ, इसके नेकलेस के बारे में और इसके लिए उन्होंने खुद ही मेहनत स्टार्ट कर दी थी। क्वेश्चन है इसमें आंसर द फॉलोइंग में, question number 1, why was Matilda unhappy despite being pretty and charming, सुंदर और आकर्षक होने के बावजूद भी वो क्यों खुश नहीं थी? तो लोजल जो थी वो अनहैप्पी थी, खुश नहीं थी अपने आसपास के माहौल की वजह से। यहाँ पर वो सोचती थी कि उसने एक आदमी से, अ, शादी की है पर उसके साथ साथ वो ऐसी लग्जरी लाइफ अफोर्ड नहीं कर सक पा-, पाएगी या फिर जी पाएगी जैसी उसे चाहिए थी। उसे एक अच्छी ज़िंदगी जीनी थी, ना कि ऐसे, अ, हा-, हाउस में जिसकी दीवारें हो, दीवारें गंदी हो, चेयर घिसी हुई हो और पर्दों का रंग जो है वो फीका हो।
Question number second, why did Matilda react, how did Matilda react when her husband told her about the invitation? यानी कि मटिल्डा ने कैसा रिएक्शन दिया जब हस्बैंड उसके लिए इनविटेशन लेके आए और उस इनविटेशन के बारे में उसे बताया। तो यहाँ पर उसके हस्बैंड ने सोचा था, उसके हस्बैंड ने आशा की थी कि उसको रीड करने के बाद वो बहुत ही खुश होगी, पर इसकी वजह से यहाँ पे खुश होने की वजह से, खुश होने के बजाय उसकी वाइफ ने उस इनविटेशन को टेबल पर फैल दिया और बहुत ही अपसेट हो गई, क्योंकि उसके पास कोई ड्रेस नहीं थी वहाँ पर पहनने के लिए, ना ही कोई ड्रेस थी, ना ही ग्राउंड था, ना ही ज्वेलरीज थी। Question number third, what happen when the Loisel return home after the ball? यानी यहाँ पे जो मैडम लोसल थी, मटिल्डा लोसल, जब वो उस ओकेशन यानी बॉल जो ओकेशन था उस पे वापस आई तो क्या हुआ? जब वो वापस आई तो उन्होंने लास्ट टाइम अपने आप को मिरर में देखना चाहा। उन्होंने देखा कि मिरर में देखने के बाद उनके पता चला कि उनका जो नेकलेस है वो उनके गले में नहीं है। फिर उन्हें उन्हें बहुत ही दुख लगा, वो बहुत ही पहले चिल्लाई, फिर उन्हें दुख हुआ कि उन्हें वो नेकलेस कहीं पर भी नहीं मिला। उन्होंने वो नेकलेस खो दिया है जो उन्होंने मैडम फॉरेस्टर से उधार लिया था। Question number four, how did Loisel get the money to buy a new diamond necklace? एक नई न्यू diamond necklace लेने के लिए मटिल्डा लोजल ने पैसे, मटिल्डा लोजल के पास पैसे कहाँ से आए? तो ये नेकलेस लेने के लिए उसके हस्बैंड ने फोर्टी, मतलब उसके हस्बैंड को या फिर उसको दोनों को फोर्टी थाउजेंड फ्रांस की ज़रूरत थी। तो ये मटिल्डा लोजल के जो हस्बैंड थे उन्होंने, उनके फादर ने एटीन थाउजेंड रुपीज़ उनके लिए छोड़े हुए थे और बाकी के उसके हस्बैंड ने उधार लिए थे वह वैसे ही नेकलेस खरीदने के लिए। Question number five, how did the Loisel repay the loan? यानी लोजल ने उस लोन को चुकाने के लिए क्या किया? How long did it take them to pay back the debt? यानी वो कर्ज चुकाने में उन्हें कितना समय लग चुका था। तो लोजल ने उस कर्ज को चुकाने के लिए एक गरीबी वाला जीवन बिताया। उन्होंने अपना जो जितने भी सर्वेंट थे नौकर उनको हटा दिया और एक अपने बड़े अपार्टमेंट को छोड़कर छोटे से अपार्टमेंट जाकर रहने लगे। उनके हस्बैंड सुबह से लेकर शाम तक, सॉरी रात शाम से लेकर रात तक काम करने लगे। मटिल्डा घर के काम करने लगी, जितने भी हाउस होल्ड वर्क थे, और ऐसा पैसा जब उनको कर्ज चुकाने के लिए करीबन दस साल लग गए, जब जाके उनकी जो कर्जा है वो चुकता हुआ। Question number six, why was madam Forester astonished when she meet Matilda ten year later? यानी मैडम फॉरेस्टर क्यों चौंक गई मटिल्डा को देखकर जब वो उससे दस साल बाद मिली? क्योंकि मटिल्डा जो थी बहुत ही थकी हुई लग रही थी। जब मैडम फॉरेस्टर ने मटिल्डा को देखा तो उसे बिलीव नहीं हुआ, क्योंकि मटिल्डा जो है थी बहुत ही थकी हुई और बड़ी ही बूढ़ी लग रही थी। उसका जितना भी सुंदर लुक था वो सब ख़त्म हो चुका था। वो ऐसी लग रही थी जैसे किसी गरीब परिवार की आ, कोई वुमेन हो। इसी वजह से मैडम फॉरेस्टा जो थी वो चौंक चुकी थी कि मटिल्डा जो है वो बिल्कुल बदल चुकी है। थिंक एंड आंसर में क्वेश्चन नंबर वन पूछा हुआ है, was madam sorry was Monsieur Loisel a good husband to Matilda? क्या मोइसर लोजल जो थे वो मटिल्डा के अच्छे हस्बैंड थे? इसका रीज़न भी बताना है। यहाँ पे जो uh, उनके हस्बैंड थे मोन्सियर लोजल, वो मटिल्डा को बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे और हमेशा उसकी डिमांड को पूरा करने की कोशिश करते थे। वो हमेशा रेडी रहते थे उसको खुश करने के लिए। उन्होंने सब चीज़ सेक्रीफाइस की थी उसको आराम के लिए, उसके जो भी उसे चाहिए था उसके लिए। यहाँ तक कि उसने अपने जो फोर हंड्रेड फ्रांस उसने जमा कर रखे थे वो भी उसने अपनी वाइफ को ड्रेस खरीदने के लिए दे दिए। और जब वो उसकी वाइफ से वो नेकलेस भी खो चुका था, एक वो नेकलेस खो दिया, खो चुका था जो उसने पार्टी के लिए पहना हुआ था, तो सारे पैसे उसी ने जमा किए थे, उधार लिए थे और उसके कर्ज को चुकाने के लिए उसने मेहनत भी की थी और मदद भी की थी अपनी वाइफ की। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, how did you think Matilda felt when Madam Forester told her that diamond was forged? यानी मटिल्डा लोजल को कैसा महसूस हुआ जब मैडम फॉरेस्टर को, हाँ मटिल्डा ने मटिल्डा को कैसा महसूस हुआ जब मैडम फॉरेस्टर ने उसे बताया कि डायमंड जो था, डायमंड का नेकलेस नकली है। तो यहाँ पर जब Matilda must have regret giving importance to small material things in life, यानी अब मटिल्डा ने उन चीज़ों को इम्पोर्टेंस देना बंद कर दिया जो कि जिनकी ज़िंदगी में ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, छोटी छोटी मटेरियल्स को। She had ruined her future for a fake diamond, क्योंकि उसने पूरा ज़िंदगी अपनी बर्बाद कर दी थी एक फेक diamond necklace की वजह से। उसे जब ये रियलाइज़ हुआ कि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी एक बेकार चीज़ में ख़राब कर लिया है, तो उसने अपने मतलब उसे याद आई कि उसने दस साल अपने बर्बाद कर लिए हैं ऐसी कर्ज चुकाने के लिए जिसकी कोई इम्पोर्टेंस ही नहीं थी। अब उसे रियलाइज़ हुआ कि उसे सिर्फ उसी चीज़ में खुश रहना चाहिए जो चीज़ उसके पास है, उसी चीज़ में उसे खुश रहना चाहिए था। क्वेश्चन नंबर वर्ड स्टडी में ई पार्ट है जिसमें कुछ वर्ड्स यहाँ पे यूज़ करने हैं। यहाँ पे वर्ड्स दिए हुए हैं ऑप्शन और इन मिसिंग सेंटेंसेस में फिल करने हैं। जैसे एग्जामिन को हम लुक इनटू भी कहते हैं, किसी को एग्जामिन करना है तो लुक इनटू, किसी को देख रहे हैं मतलब किसकी तरफ नज़र घुमा कर देख रहे हैं तो उसके में लुक अवे होगा। एडमायर के लिए लुक अप टू, कुछ ढूंढ रहे हैं सर्च कर रहे हैं तो look for this word use होता है। इस तरीके से मैंने पूरा पोर्शन फिल किया हुआ है। मैं धीरे धीरे आपको सारी एक्सरसाइज बाकी की ग्रामेटिकल एक्सरसाइज जो भी है वो यहाँ पे शो कर देता हूँ, आप देखकर फिल कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर एट और यहाँ तक कंप्लीट हुआ। फिर क्वेश्चन नंबर डी के आंसर भी यहाँ पे लिखे हुए हैं मैंने, सभी के आंसर उनके सामने हैं। क्वेश्चन नंबर डी के बाद क्वेश्चन नंबर सॉरी एफ के बाद जी है। जी में यहाँ पे सिंगुलर और प्लूरल वर्ड्स हमें लिखने थे, जिसके सिंगुलर वर्ड्स नहीं है वहाँ पे सिंगुलर लिखने हैं, और जिसके प्लूरल वर्ड्स नहीं है प्लूरल फॉर्म उनकी लिखनी थी। तो सभी के यहाँ पे लिख दिए हैं आंसर। नेक्स्ट है कलेक्टिव नाउन्स और नाउन्स। जैसे एक किसी ऑब्जेक्ट का, किसी भी नाउन का एक ग्रुप होता है, जैसे एक सीप का ग्रुप, यानी एक, एक साथ सीप, बहुत सारी सीप्स आ जाए तो उन्हें हम फ्लोक कहेंगे। प्लेयर्स के ग्रुप को हम टीम कहते हैं, शिप्स की के ग्रुप को हम फ्लीट कहते हैं। इसी तरीके से सभी आंसर यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं, कलेक्टिव नाउन्स भी और नाउन्स भी। नेक्स्ट है स्पीकिंग पोर्शन में यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उनको हमें इनविटेशन के फॉर्म में फ्रेम करना है, ठीक है। जैसे लिखा हुआ है invite a friend to your house to watch a cricket match together. एक फ्रेंड को आपको इनवाइट करना है कि आप उसके साथ क्रिकेट मैच देखना चाहते हैं। इसका आंसर है it would be great if you could come here to me house so that we watch the cricket match together. ठीक है, ये एक तरीके से इनविटेशन लिखना था। नेक्स्ट है राइटिंग पोर्शन में यहाँ पे एक बर्थडे इनविटेशन कार्ड लिखना था, ठीक है। यहाँ पे पूरा कार्ड हमने लिख दिया है कि एक बर्थडे इनविटेशन कार्ड किस तरीके से होगा। पार्टी इनविटेशन है, संदीप के लिए भेजा गया है फ्रॉम राहुल से। फिर लिख दिया है इसमें बॉडी पोर्शन में कि आपको पार्टी में इनवाइट किया गया है। डेट पार्टी की ट्वेंटी नाइन अक्टूबर है, प्लेस है चैटर बॉक्स, टाइम साढ़े चार बजे आपको पहुँचना है। Let me know if you can come. ठीक है, तो ये लास्ट पोर्शन था इस एक्सरसाइज का, इस चैप्टर का, जो कि कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी देखना है तो इस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ लिंक से आप इसका एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं चैप्टर का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना और सब्सक्राइब भी। And thank you for watching and have a nice day.